तूटा है इंडियन स्पिनर्स का घमंड और जीत गई है इंग्लेंड सीरीज का पहला टेस्ट भाई मुझे तो यकीन ने हो रहा कि हम होम कंडिशन्स में स्पिन पिछ पे अश्विन, अक्षर, जडेजा, बूमरा इन सब के होते होए भी एक टेस्ट मैच कैसे हार गए खुद एक मजाग बनके रह गए रिशब भाई लगे हा तब आप भी लॉटी आओ मजाग नहीं चल रहा है हाँ जानता हो भाई इस चैनल का पासवर्ड मुझे याद है इस पे भी वीडियो आती ही है बस कुछ ताइम से दूसरे चैनल पे जादा वीडियो डालने लग गय दुख, दर्द, पीड़ा, पेन सोचा था इस सीरीज में बैसबॉल की धुलाई करके वोल्ड कप का दुख बुला देंगे लेकिन लग रहा है जैसे ये सीरीज आगे बढ़ रही है उल्टा हम और डिप्रेशन में चले जाएंगे प्रोईद भाई आपके राज में इस सब क्या चल रहा है हमारी मिडल ओर से अच्छी बैटेंग हमारे टेल एंडर्स कर रहे है शुमन गिल श्रेय सायर अगर ये लोग ऐसे खेलेंगे तो अपना फ्यूचर टेस्स क्रिकट का बहुत खतरे में है पहले एटलीस डव्यू टीसी के फाइनल में कौलेफाय तो हो जाते इसको याद रहेगा कि किस पॉइंट पे मैच हा रहे है और रोहिद भाई वो कैप्टेंसी करने का तवीका थोड़ा कैजूल लग रही है बाई 2013 से लेके 2022 तक अपने होम टेस्स में सिर्फ दो डिफीट थी और उसके बाद से 2023 से लेके अभी तक में पिछले तीन टेस्स मे कि लीड ली है उसमें हम सत्तर बार जीते हैं बाकि सारे ड्रौ है और सिर्फ एक बार हारे हैं और वो यह मैच था प्लेर्स की खतम हो गई है बस सब लोग वेट ही करे जा रहे थी कि कि किसी तरह इंग्लेंड खुद कोई गलती कर दे और हमें वेकेड मिल जाएं कहां वो विराट और शास्त्री का एरा होता था बाई जिसमें हर बंदा वेकेड का भूका होता था और अग्रेशन दिखाई देता था फील्ड में इंटेंसिटी औल ओवर दे प्लेस होती थी बट अब तो ऐसा लग रहा है अपने प्लेयर्स को आदत ही होगी है बस दो तीन दिन में मैचेस निप्ताने की जहां मैच चौते दिन चला जाए वहां इन सब की हाला टाइट हो जाती है तो लग रहा था टीम में चेंजिज लाने की ज़रूत है तो क्यों न यंग्स्टर को चांस दिया जाए और इस मैच की परफॉर्मेंस देखके लग रहा है कि यंग्स्टर को क्यों मौका दिया जाए पैशली एक यंग्स्टर को तो बिल्कुल ना दिया जाए इससे अच्छा पुजारा रहाने कोई लेहों सेफ ऑप्शन होते हैं बाई एटलीस घर पे तो जिता देते हैं और अपनी टीम की ऐसी परफॉर्मेंस देखके पक्का वो अपनी प्रैक्टिस की वीडियो अप डालने वाले है देखो डे फोर पे थर्ड सेशन शुरू होने से पहले टी के टाइम पे हम लोग क्रूज कर रहे थे 130 रंच चाहिए थे 7 विकेट्स पड़ी थी केल राहूल बैटिंग कर रहा था उसके बाद भी हमार गये मैच मैं तो ये देख के हरानू कि हमारे होम ग्राउंड पे हमारे ही अगेंस इंगलेंड की टीम सेलेक्शन जादा बेटर थी हमारी टीम से उन्होंने बहुत स्मार्टली एक ही पेसर को खिलाया मार्क वूड और बाकी चार स्पिनर और हम लोगों ने फॉर नो रीजन तीन स्पिनर और दो पेसर खिलाया एक पेसर सिराज भाई थे और बंदे ने पूरी दो इनिंग्स में एक भी विकेट नी ली यही अगर हमने सिराज की जगा पे कुलदी प्यादव को खिला ले होता तो अभी हम इतना रोना धोना नहीं कर रहे होते उल्टा वो इंग्लेंड वाले रो रहे होते कि पिछ कितनी खराब थी और तुम बोलो कि मैं बहुत जादा रो रहो लेकिन भाई रोना बनता है किसने कहाता है ऐसी न्यूटरल पिछ बनाने के लिए जिस पर बैटिंग भी हो जाए और स्पिन भी हो जाए चल गया चार दि बैटिंग तो बिलकुल ना हो पाए बैट्समें खड़ा भी ना हो पाए बॉल घूमती रहे ताकि वो लोग हार जाए और हम जीट जाए क्योंकि हम उन्हीं पर जीट सकते हैं बताओ भाई अपनी बैटिंग फोर थिनिंग में इतनी खराब थी कि ओली पॉप से मुश्किल से छे रंजादा मार के आए हम लोग ऐसे ही मैचेस देखके तो हम ICT फैंस को पूरा टाइम स्ट्रेस होता रहते हैं और फिर इनके खतम होने के बाद बस हम एक ही सवाल पूछते हैं इन सब से अच्छा तो मैं SA T20 फॉलो कर लूँ एटलीस क्रिकेट एकेशेंज फैंटेस पर अपनी टीम बना के कुछ जीतने का चांस तो रखता हूं वहाँ पर इन सब जमेलों से दूर चल रही है SA T20 की सीरीज जहां पर अपने आई पेल की फ्रैंचाइजे टीटी खेल रही है आज रात 9 बजे है मुमा इंडन्स वसे चैन्नाई सूपर किंग यानि MI Cape Town vs. जो ब एक्सपर्ट टीम्स का उसमें थोड़े बहुत चेंजिस करके अपनी टीम उतार दो कॉंटेस्ट में परना अगर सबसे स्ट्रॉंगेस टीम बनानी है तो भाई मैच इनफो और मैच अनालिसिस जैसे फीचर का यूज़ करके बेस्ट टीम बनाओ और जीतो भाई इतने सारे और अच्छे फीचर कोई और आप नहीं देती है फैंटेसी में इसी लिए टॉप रेटेट फैंटेसी आप है डिस्क्रिप्शिन में लिंक है डाउनलोड कर लो और कॉंटेस्ट फटाफट से जॉइन कर लो नौ बजा आज रात को मैच होने वाला है और अगर इस मैच में करना तो ऐसी टीटी के और भी बहुत सारे मैचेस में कर सकते हो नौ रिसमिका कॉंटेस्ट हर मैच के लिए वैलिट रहेगा खेर देखो भी आगे बढ़ने से पहले ओली पोप को अप्रिशेट करना बनता है वाना इसकी विरे से हमारी टीम हार गई हमें और स्ट्रेस अपनी पूरी टीम मुश्किल से इसके टोटल के आसपास आ पारी थी और बंदे की डेडिकेशन ऐसी है कि इतनी लंबी बैटिंग करने के बाद फील्डिंग पर भी आ गया और तगडी फील्डिंग करी है एक दब इंपॉर्टन पॉजिशन शॉर्ट लेग वगरा पर भाई शुबमन गिल, we have to talk about him. 21 टेस्ट है और मुश्किल से 30 के आवरेज है. इससे बेटर आवरेज टीम में अक्षर पटेल की है जो 9 नमबर पे बैटिंग करने आता है. इंगलेंड की टीम का बेन फोक्स विकेट कीपर जो 6 आ 7 पे बैटिंग करने आता है उसकी आवरेज बेटर है. इन फाक्त, Cameron Green जो कि आवरेज बेटर है, मैंने देखा भाई, उसकी भी आवरेज बेटर है. मैच इस सिमिलर ही है. कहां पहले दो न्यू वाल आवर टीम कुजारा नमबर 3 संभाला करते थे और अब एमदाबाद के किंग संभाल रहे है. ये जोक बोलतो है बुर पैजम इदर भी दो. और ये तुम लोग कॉमेंट्स में डिसाइड कर लेना कि आयर भाई को कौन सी इंजरी देनी है सोर ग्रोइन की? लेफ्ट पे या राइट पे? क्योंकि मुझे पता है तुम इस बात से अग्री करोगे कि एक टांग पे खड़े हो के रिशाप, शुमा भाई देगो ऐसे तो नेक्स टेस्स मैच से पहले एक वीडियो बना दूगा मैं बगवान करे विराट कोली प्लीज थोड़ा से पहले वापिस आ जाए तो अपनी कुछ नहीं आ बच जाएगी अगले टेस्ट में लेकिन फिर भी मुझा लग रहा है रजट पातिदर को खि टेस्ट मे लगी। निकाल दी। भाई चे़ छोड़ो ओनली पेसर था जिसने विकेट निकाल ली और किसी पेसर को खोई विकेट को भी को विकेट मी लिए और कैसे कड़ते हो बुमरा भाई को भी या बोलिंग तो अलग है ही मेरे हpose u गया था कि मैंने Instagram के broadcast channel में बोल दिया था कि ये बंदा शायर तीसर अरण बिमारी देखोवर में, वो अलग बात है कि सारे सपने थोड़ी सच हो जाते हैं, कर तुम लोग को अगर मैच की बीच में मेरी थोड़ी बहुत इपनी या मेरी थोड़ी बहुत जोक्स दी होते हैं, मेरा broadcast channel join कर लो, जो कि तुम्हें Instagram पर मिल जाएगा, वहाँ पर मुझे follow कर लेना, और वहाँ पर नीचे ढाके man in blue broadcast channel join कर लेना, मस्त मजा आता है, वहाँ पर कुछ ना कुछ वीडियोज डालता रहे तो, कुछ ना कुछ फन करते रहते हैं, मैच की बीच में, बाकि मैंने ए से, बासे रोहिद भाई का समझ में नहीं आता, कैमियोज वैमियोज ठीक है, हो गए बहुत सारे, बट ये विकेट्स कब थो करना छोड़ेंगे, in fact, इस मैच में तो एक फोटो वाइरल हो रही थी, कि भाई हमारी पूरी टीम में कोई बाउंडरी मारते हुए ये अपनी व वह भी नहीं थी, और यार इतने बुरे दिन भी नहीं आए कि हम मैच हारने के बाद दोश गूम रहा और सिराच पर डाल देंगे बैटिंग का, अरे कब तक तेरी गल्तियों का टोक्रा मैं अपने सर पर घुमाता रहूंगा, देखो, all things aside, अपनी टीम से, जड़े जड़े विकेट्स भी निकाली थी, बस थोड़ी सी किसमत खराब रह गई, जो second innings में बंदा run out ही हो गया, Ben Stokes, हर बार ये Ben Stokes को इना कोई दिक्कत खड़ी कर देता हमारे लिए, similarly Akshar Patel ने भी decent knock ही खेला, बट second innings में उतना अच्छा नहीं कर पाया बंदा, even though promote किया गया था, पत तो KS भरत ने भी बहुत आथा अच्छा खेला, ऐसे ही खेलना ये अंगस्टर्स को, बट फिर आ गया इनका ये Tom Hartley, पहली निंस में बहुत प्रोल हुआ बिचारा, सौ और run से जादा खालियते इसने अपनी बॉलिंग में, फिर आके दूसरी निंग में पता नहीं कहां से मैच, बट कितना ही कर सकता था, जब बाकी सपोर्ट कुछ था ही नहीं, एक तो मेरे को ये समय नहीं आता कि भाई, जो रूट हर जगा बैटिंग अच्छी करता है, लेकिन इंडिया में आके इसमें मुर्दी धरन वाली आत्मा पता नहीं कहां से आ जाती, इतनी विकेट न काल देता ही है, अब अगले मैच से पहले कुछ तो प्लान ओफ आक्शन से आना पड़ेगा, इस बैस बॉल का कुछ तो करना पड़ेगा, वरना ये रो बॉल अपने को रुला देगा, एनीवे भाई, अब इस टॉपिक से हटते है, इस बीच एक अच्छी ख़बर हाई ये मैच जी जाते हैं इतनी खुशी नहीं होती, इस से बेटर ये ही है, ऊपर से वेस्ट इंडीज के बॉलर शमार जोसब ने रिशप पंत की तरह और श्रीलया को पेल दिया, अब तो लग रहे है गाबा का घमंड नहीं, बलकि गाबा को बंद कराने का टाइम आ गया है, ये कौन सा गमंड है जो टूटे ही जा रहा है, टूटे ही जा रहा है, जब से पंत भाई तोड़के गए है, तब से इनका आतंक ही खतम हो गया है, बाई बट अगर तुमने ये मैच नहीं देखा तो और इसकी हाइलाइट जाके जरूर देखना, शमार जोसब ने क्या ही ब और ऐसी ही डेडिकेशन के लिए तो हम लोग टेस्स माचेस देखते हैं, यही तो मज़ा है टेस्स माचेस का, इनकी जीत तो इनके लिए बहुत जादा बड़ी थी और खुशी दिख भी रही थी, अपनी भी टीम कुछ ऐसा कर ले अगले मैच में और हम भी थोड़ा आएगी जल्द, इस मैच की वज़े से थोड़ा सा डीले हो गई, मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू सो मुच वाचिंग, लव यू ओल, बाई बाई